हाई फ्रेंड्स गुड वार्निंग स्वागत आप सभी का लेट्स क्रेक राजस्तान एक्जाम केन अकैडमी चैनल पर और हम जो लोग बात करने चाहरे हैं वह आज कुछ न्यूस पेपर्स में आरे से मेंस को लेकर के कुछ अपडेट है जो न्यूस आपको स्क्रीन पर दिख पत्रिगा की वी न्यूस है, वो कह रहा है कि सुनवाई होगी, कुछ लोग कह रहे हैं सुनवाई होगी, दूसरे वाल एडिशन में कह रहे हैं की संसे हैं, इस तरह की चीज़े बहुत सारा है और बहुत सारा रायता फेल गया है, यह समझ लो आप, तो देख लिख में यह बासकर की न्यूसेस में क्या कह रहा है RS 2018 आयोग ने नहीं किया आवेदन सुनवाई की तारीख बड़ेगी RS मुख्य परिक्षा 2008 के लिए हाई कोट में अर्जेंट सुनवाई के आवेदन नहीं करने में बुद्वार को लेखो कहां पर बढ़ रहा हम बता देता हूं RS मुख्य परिक्षा 2008 के लिए हाई कोट में अर्जेंट सुनवाई को आवेदन नहीं करने से बुद्वार को इस पर सुनवाई नहीं होगी हाई कोट द्वारा केवल जरूरी मामलों में सुनवाई हो रही है ये सुनवाई बुद्वार को प्रस्थावित्ती राज्यस 18000 से अधीक अभ्यरती के कप्रेणा इस सारी कान्य कुछ मतलब नर्जेंट केसेज के सुनवाई के लिए काई है कोट नर्जेंट सुनवाई के लिए के लिए चलिए हैं आयोग सुतर कोन है क्या है यह कोई आवेदन नहीं किया है ऐसे में उद्वार को इस मामले में सुनवाई होने की कोई उमीद नहीं है हाइकोर दौरा जारी सूची को देखें कि पुरों में जो cases listed थे उनकी सुनवाई आगे कब की जाएगी तो अठारा मार्च को जिन केसेज की सुनवाई थी वो हम जानते हैं कि 16 अप्रेल को सुने चाहिए 19 मार्च को होने वाले ये इससे कोई लेना लेना है अपना है अगेन देखों यहाँ पर यह जेपुर का 11 नमबर पेस देख लीजएगा पतरीका का उसमें दिया है यह पतरीका की न्यूस है RS मेन के प्रेणाम को लेकर हाई कोड में आज होगी शुनवाई RS मुख्य परिक्षा 2.18 के प्रेणाम को लेकर बुद्वार को हाई कोड में शुनवाई होगी इसमें राजस्तान लोग शेव आयोग जवाप पेश करेगा वहाई हाई कोड के आदेश के बाद ही आयोग परियाम जारी करने का फिश लगएगा यह तो जानती है अब दरसल हाई कोड की शिंगल बेस ने बित्ते परेल यह सब कोई मतलब है नहीं तो यह न्यूस पत्रीगा की है तो अलग अलग न्यूस है पत्रीगा बाशकर की अब देखो इस सिस्टम है इसमें क्या करें बताओ और आप शेव मामलों की शुमवाई राजस्तान उच न्यायले जेपूर यह सारी न्यूस आप देख लो एक बार आपको हो जाएगा कि क्या लिखाया क्या नहीं है पर आपका निक्लूस निकाल गेगा खुद रास्तान उच न्यायले जेपूर बेश में मुखे नयायदिश की अदेखस्ता में मंगलवार को हाई कोट न्यायदिश बार असोशेशन माद दिवक्ता बार काउंसलर एस जी की बैठक होई कोरोनों का संक्रवन फैलने से रोकने के लिए परदेश की अदालत में 31 मार्स तक केवल आवशेक मामलों की सुनवाई का फेशला किया गया बेठक में मुखे पीट जोदपूर के न्यायदिश बार असोशेशन पता दिका निया और अनिये लोग वीडियो कॉनफरेंच से सामिल हुए कुछ न्यायले में मामलों को सुनवाई के लिए सुचीबद करने का जिम्मा तीन रजिस्टरार को सोपा गया सुचीबद के लिए दिवक तक दूसरे पक्ष के अस्ताक्षर करवाकर बारा बज़े तक सीट देनी होगी कल तक इस तरह की कोई चीज मैंने जब तक वीडियो मनाया था तब आको जान करी दिए अब रात को मैंने किसी से अपडेट लिया नहीं है ना कोई देगा मेरे को लेकिन साड़े साथ 8 बज़े तक यह था कि यह जो है वह चीज लिस्टेट यानि इस्पेशल लिस्टिंग की जुरत्थीज में कुछ बच्चों ने मेरे पास बेजा कि सरी यह हाई कोट की जो है उसके साइट के उपर यह आरा लिस्टेट है यह बहुत पहले लिस्टेट हो गया था वही चीज है उसमें कुछ भी अपडेट नहीं हुआ है और इतना तो अब इंडिया का सिस्टम तनरुस्त मत मानिएग कि हाथो हाथ सारी चीज़ अपडेट हो जाती हो तो हाई कोट में जो वेबसाइट पे उससे मत सुचेगा इसलिए है स्पेशन नॉटिकेशन निकाला गया था जो नोटिवेशन आपको पता होगा यह अपने नोटिकेशन देखा तक है तो यह नोटिकेशन किसली निकाला कि जो 17 मार्च को होगी वो 15 अप्रेल को सुनी जाएगी जो 18 मार्च को होगी वो 16 अप्रेल को तो यह इतना understood है कि इस तरह की चीज़े हाथो आध अपडेट नहीं हो सकती इसलिए जो 18 मार्च का 16 अप्रेल हो के चलिएगा क्योंकि सारे नियूस पेपर्स वाले जिनका इतना बड़ा सुरूत होता है वो भी चीज़ कंफर्म करना मुश्किल है उनके लिए तो मेरे लिए definitely है और कुछ न कुछ चीज़े इसमें जो है privacy रहती है लेकिन जितना मेरे को जानकारी है उस हिसाब से most probably ये केस आज नहीं सुनवाई होगी इस case की most probably जितना probable आप कर सकते है उस हिसाब से अब हो ही जाए तो अच्छी उमीद है मेरी news गलत हो जाए इससे का म उस दिखाई कि वहाँ पर जाके especially register करवाना है तभी जाकर के शनवाई होगी आइकोट की शाहिट पर क्या इससे कोई लेना देना नहीं है ये ज्याम रखिएगा बात है तो और कोई update मिलेगा तो मैं आपको जितना जल्दी हो सकें उतना जल्दी update करूंगा thank you धन्यवाद thank you very much